दोस्तों आप सभी से नमस्कार अचानक से ये नजारा दिखा तो हमने अपनी गाड़ी रोग दी और हमने सोचा आखिर क्या चीज है भाई और ऐसा लगा ये फवारा है अब ही अचानक इतना शांदार नजारा जब मैंने देखा मैंने सोचा यार ये तो बहुत अच्छा लग रहा है तो हम भी दिखाते हैं आपको आप भी देखिए कितना शांदार नजारा है और ये फवारा है दोस्तों और देखी कितना बढ़िया लग रहा है कितना सुंदर डिजाइन दिया गया है इसको नजदीक चलते हैं थोड़ा सा यह देखिए यह फवारा है दोस्तों और कितना बढ़िया लग रहा है आपको भी अच्छा लग रहा होगा बेटा इधार आ क्या नाम बेटा तुम्हारा सूरज यह फवारा कब से चल रहा है यहाँ पर चार बज़े से रोज चलता है अच्छा लग रहा है आपको कौन चलाता इसको आपके पापा बुलाओ थोड़ा उनको अच्छा तो किसके आदेश पर चला है यह कौन कहता आपके पापा कुछ थेकेदार गणेश कितने दिन हो गए और इसको फवारे को चलते हुए कितना दिन हो गया यह साथ बज़े बंद हो जाता है अच्छा लग रहा है तो दोस्तों यह फवारा अभी हालताज में शुरू हुआ है चार-पास घंटे इसको चलाते हैं लेकिन काफी अच्छा लग रहा है बहुत सारे लोग लोकेशन जाना चाहते हैं यह लोकेशन है सेक्टर 12-15 रेड लाइट इसको बोलते हैं यह देखि हैं यह देखिए सेक्टर 12-15 रेड लाइट है यह अंदर सेक्टर 15 की तरफ रास्ता जाता है और यह सेक्टर 12 कोड की तरफ रास्ता जाता है और यह हाईवे की तरफ रास्ता जाता है इधर बाईपास की तरफ रास्ता जाता है तो यहीं पर यह फवारा चल रहा है और काफ जंगी सीटी दिखाई पड़ती हैं लेकिन ये फवारा बना हुआ था काफी पुराना फवारा है तो अभी इसको चालू कर दिया है तो अच्छा लग रहा है तो इसलिए मैंने सुचा आपको जरूर दिखाते हैं हुआ है तो सेक्टर बारा का ये नजारा है आप लोग भी क्रमेंट बॉक्स में बताइए कैसा लगा ये फवारा तो दोस्तों कमेंट आने शुरू हो गए हैं बहुत सारे लोग कह रहें कई वर्सों से चलना हाँ बहुत पहले बना हुआ है लेकिन चलता नहीं था अभी इसको चालू कर दिया गया है ऐसा लगता है फरीदाबाद नगर निगम चुनाव आने वाले हैं तो कुछ नकुछ दिखाना है पबलिक को इसलिए ये फवारा चार पांच घंटों के लिए शुरू किया गया है ब्रेक दिया जाता है एक गंटे आधे आधे गंटे उसके बाद ये फवारा चल पड़ता है तो तीन चार गंटे चलता है तो कापी अच्छा लगा पुरिदाबाद में उससे अधर बंडर पर ताफ तीन आवाश्चार